मकर सक्रांती की दिन हमिर्पूर शहर में ब्यापारियों ने हलबा परशाद के रूप में बांटा तो सुवनकारों की दुकानों में मकर सक्रांती के अबशर पर कन्याओं की कानों वो नाक में छेद करवाने के लिए सुबह से ही भीड देखी गई बता दें की आस के दिन कानों में छेद करवाना अत्यन तिशुब माना जाता है और लोग भी साल भर इस दिन के इंतजार में रहते हैं मकर सक्रांती पर लगाये के बंडारे के बारे में बताते हुए दुकानदार अश्वनी जिगोता ने बताया कि ये बंडारा हर सक्रांती पर लगाया जाता है और आज मकर सक्रांती पर भी लगाया गया है जिसमें हलवा और खिचुडी बांटा जा रहा है जिसका लोगों ने भरपूर आनंद लिया। दुकान पर मकर सक्रांती के अबसर पर सुबह से ही काफी भीर देखी गई। इस मौके पर नन्य करन्याओं के कान और नाक में छेद करवाए गए। कश्मीर संजूलिस के मालिक ने बताया कि हिंदू धर्म के अमसार मकर सक्रांती के दिन नाक और कान को छिदवाना बहुत ही शुब माना जाता है और इसी उपलक्ष में दुकान में बहुत बेर देखने को मिली। मकर सक्रांती की हिमाचल बास्यों को कश्मीर संजूलिस की तरफ से बहुत बहुत मुवारिक हो। आज मकर सक्रांती में हिंदू धर्म के साथ से जो भी बच्चे कान नाक छेद कुराते हैं आज का दिन बहुत चुब माना गया है। आज आज आप देख रहे हैं कि हमारी दुकान में कान नाक कई जारा काम है और मकर सक्रांती को ये सुम माना गया है। हमाई तर्फ से पूरे माचल बास्यों को मकर सक्रांती की बहुत बहुत चुब काम लाएं।